नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है, इस हफ्ते चार कंपनीज के IPO Market में दस्तक दे रहे हैं। इस बीच Investors को Glenmark Life Sciences की Market में Entry का इंतजार है। कंपनी के शेयर्स का अलॉटमेंट कल हो सकता है। इस फार्मा कंपनी का 1514 करोड़ रुपीस का ये IPO 44.17 टाइम सब्सक्राइब हुआ था। इस IPO के लिए कंपनी ने 695 टू 720 रुपीस पर शेयर का प्राइस तय किया था, लेकिन ग्रे Market में इसका प्राइस गिर रहा है। अभी ये हंड्रेड रुपीज के प्रीमियम पर चल रहा है, जबकि इशू के अनाउंसमेंट के टाइम ये फाइव हंड्रेड एटी रुपीज के प्रीमियम पर चल रहा था। फार्मा सेक्टर में वीक परसेप्शन की वजह से ग्रे Market में कंपनी के शेयर्स का प्रीमियम अफेक्ट हुआ है। Glenmark Life Sciences के शेयर्स इस हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन यानी 6 अगस्त 2021 को स्टॉक Market में लिस्ट हो सकते हैं। अगर आप Finance से जुड़ी ऐसी ही वीडियोस डेली देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। नेक्स्ट अपडेट है IRCTC यानी Indian Railway Catering and Tourism Corporation के शेयर्स ने आज BSE पर 7% की तेजी के साथ 2512 रुपीस का नया हाई टच किया है। कंपनी के बोर्ड ने स्टॉक स्प्लिट करने का अनाउंसमेंट किया है, जिसके बाद कंपनी के शेयर्स में तेजी आई है। IRCTC के शेयर्स ने अपने पुराने हाई लेवल 2479.45 को पार कर लिया। कंपनी ने ये लेवल 20 जुलाई 2021 को हासिल किया था। आपको बता दें कि IRCTC ने फ्राइडे को स्टॉक एक्सचेंज को दी गई जानकारी में बताया था कि कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने 12 अगस्त 2021 को होने वाली मीटिंग में टेन रुपीस फेस वैल्यू वाले स्टॉक्स को स्प्लिट करने का फैसला किया है। हालांकि अभी इस मामले में सरकार और शेयर होल्डर्स की परमिशन लेना बाकी है। नेक्स्ट अपडेट है, फार्मास्यूटिकल कंपनी Glenmark Pharmaceuticals ने कनाडा की Biotech Firm SaNOtize Research and Development Corporation के Nitric Oxide Nozzle Spray के Commercialization के लिए उसके साथ एक Agreement किया है। ग्लेनमार्क ने स्टॉक एक्सचेंजेस को बताया कि Agreement के तहत कोविड नाइन्टीन के ट्रीटमेंट में यूजफुल इस नोजल स्प्रे का भारत, सिंगापुर और दूसरे एशियन मार्केट्स में मैन्युफैक्चरिंग, मार्केटिंग और डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा। Glenmark Pharmaceuticals के According उसने जुलाई 2021 की शुरुआत में Central Drugs Standard Control Organisation की सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी के सामने नोजल स्प्रे के इंपोर्ट और मार्केटिंग के इमरजेंसी क्लियरेंस के लिए अप्लाई किया था। नेक्स्ट अपडेट है, Bajaj Auto के According जुलाई 2021 में उसकी Total Sales 44% बढ़कर 3,69,116 Units हो गई। कंपनी ने एक साल पहले सेम मंथ में 2,55,832 Units की सेल की थी। Bajaj Auto के According इस साल जुलाई में डोमेस्टिक सेल्स 1,67,273 Units रही, जो लास्ट ईयर सेम मंथ में 1,58,976 Units थी। जुलाई महीने में टोटल मोटरसाइकिल सेल्स 39% बढ़कर 3,30,569 Units रही, जो लास्ट ईयर जुलाई में 2,38,556 Units थी।
इसके अलावा टोटल कमर्शियल व्हीकल्स की सेल्स डबल से ज्यादा बढ़कर 38,547 Units हो गई, जबकि जुलाई में एक्सपोर्ट बढ़कर two lakh one thousand eight hundred forty three units हो गया है। नेक्स्ट अपडेट है Grocery, edtech, music, E-pharmacy, payments और Fashion के बाद Mukesh Ambani की नजर अब Quick Service Restaurant Business पर है। खबर है कि Mukesh Ambani की लीडरशिप वाली देश की सबसे वैल्यूएबल कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज दुनिया की सबसे बड़ी single brand restaurant chain Subway Inc की इंडियन फ्रेंचाइजी को खरीदने के लिए बातचीत कर रही है। ये डील 20 टू 25 करोड़ डॉलर्स यानी 1488 टू 1860 करोड़ रुपीस की हो सकती है। सैंडविच बनाने वाली कंपनी सबवे इंक का हेडक्वार्टर अमेरिका के कनेक्टिकट में है। कंपनी भारत में कई रीजनल मास्टर फ्रेंचाइजी के जरिए बिजनेस करती है। अगर ये डील कंफर्म हो जाती है तो इससे रिलायंस इंडस्ट्रीज की रिटेल यूनिट को पूरे भारत में सबवे के लगभग 600 स्टोर्स मिलेंगे। नेक्स्ट अपडेट है, देश की सबसे बड़ी ऑनलाइन इंश्योरेंस एग्रीगेटर Policybazaar ने 6017 करोड़ रुपीस का IPO लाने के लिए SEBI के पास Application File कर दी है। IPO में 3750 करोड़ रुपीस का फ्रेश इशू जारी किया जाएगा। इसका इस्तेमाल बिजनेस के एक्सपेंशन और ग्रोथ कैपिटल के तौर पर होगा। बाकी 2267 करोड़ रुपीस के शेयर्स ऑफर फॉर सेल में बेचे जाएंगे। इसके अलावा 700 करोड़ रुपीस के शेयर्स प्राइवेट प्लेसमेंट के जरिए बेचे जाएंगे। कंपनी ने 5.5 बिलियन डॉलर से 6 बिलियन डॉलर्स के बीच वैल्यूएशन का टारगेट रखा है। Policybazaar में कई बड़े Investors का पैसा लगा है। इसमें soft bank, Temasek, info as, tiger global और प्रेमजी इन्वेस्ट का इन्वेस्टमेंट है। आपको बता दें कि Policybazaar अपने कस्टमर्स को ऑटो, हेल्थ, लाइफ इंश्योरेंस और जनरल इंश्योरेंस पॉलिसीज का असेसमेंट करने की फैसिलिटी देती है। Policybazaar की ऐप या वेबसाइट में हर साल 10 करोड़ विजिटर्स आते हैं और कंपनी हर महीने 4 लाख पॉलिसी सेल करती है। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन खत्म होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके बताएं और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू।